Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज आपके लिए लेकर आई हूं आपकी क्लास ट्वेल्थ की बुक antra bhag 2 का चौथा अध्याय। चौथा अध्याय हमारा है केदारनाथ सिंह द्वारा लिखित banaras और Disha। ये दो कविताएं हमारे सामने प्रस्तुत करी हैं। जो पहली कविता है वो banaras को जो है प्रदर्शित कर रही है हमारे सामने कि banaras कैसा है, और दूसरी जो कविता है Disha, वो बता रही है बच्चों के मन को कि किस तरीके से बच्चों के मन दिशा को परिलक्षित करते हैं, कि कैसे बताते हैं कवि को कि दिशाएं किस ओर हैं। चलिए अब देखते हैं सबसे पहली कविता हमारी banaras क्या है। इस शहर में बसंत अचानक आता है और जब आता है तो मैंने देखा है लहर तारा यह मडुवाडीह की तरफ से उठता है धूल का एक बवंडर और इस महान पुराने शहर की जीभ किरकिराने लगती है। अर्थात क्या है यहाँ पर कवि कहते हैं कि मैंने इस शहर अर्थात banaras में बसंत को आते देखा है और जब बसंत आता है तो क्या होता है, मैंने देखा है यहाँ लहर तारा और मडुवाही जो है वहां banaras की जगहों के नाम हैं, वहां पर मोहल्ले हैं ये, तो वहां से जो है एक बवंडर उठता है, अर्थात जो है एक सौम्यता सुभरता का एक बवंडर टाइप का उठता है और ये अपने साथ धूल उड़ाता है, अर्थात जो हवाएं चलती हैं वो धूल उड़ाती हैं, अपने साथ खुशबू लाती हैं और इस तरह पुराने शहर की जीभ किरकिराने लगती है, मतलब पुराना शहर भी इस वसंत की मदमस्तता में मस्त हो जाता है। तो अब देखते हैं इसकी व्याख्या को। केदारनाथ सिंह जी ने इन पंक्तियों में बसंत रूपी प्रसन्नता के आगमन का निरूपण किया है। कवि banaras में ऋतु परिवर्तन के साथ होने वाले बदलावों का विवेचन करते हुए कह रहे हैं कि banaras में वसंत का आगमन अचानक होता है, जिसके लिए शहर पहले से तैयार नहीं होता। वसंत आने के साथ ही वहां विशिष्ट संस्कृतियों के लिए ख्याति प्राप्त लहरतारा और मडुवही मडुवाडीह में विशेष रूप से गतिविधियां बढ़ जाती हैं और संपूर्ण शहर भावी समृद्धि और प्रसन्नता हेतु लालायित हो जाता है। ये दोनों ही सांस्कृतिक हैं, यहाँ पे सांस्कृतिक कार्यक्रम ज्यादा होते हैं, इसलिए वहां दोनों जगहों पे सांस्कृतिक गतिविधियां बढ़ जाती हैं। वहां पूजा पाठ अर्चना वसंत के आने पे जो होती है वो सभी चीजें, और इन सब चीजों से पूरा शहर ही जो है वो लाभान्वित होता है। आगे की पंक्तियां देखते हैं। जो है वह सुख बुगाता है, जो नहीं है वह फेंकने लगता पचखियां। आदमी दशाश्वमेध पर जाता और पाता है घाट का आखिरी पत्थर। कुछ और मुलायम हो गया है सीढ़ियों पे बैठे बंदरों की आंखों में एक अजीब सी नमी है और एक अजीब सी चमक से भर उठा है भिखारियों के कटोरों का नीचाट खालीपन। तो अब यहां पर क्या बोल रहे हैं कि जब बसंत आया है तो जिन लोगों के पास में पूरा शहर जो है सुगबुगाने लगता है, मतलब क्रियाशील हो जाता है, तो जिनके पास कुछ है देने को वो लोगों को दान यानी दान दक्षिणा का कार्यक्रम शुरू हो जाता है। जिनके पास देने के लिए है वो सभी दूसरों को दान देने लगते हैं। और आदमी दशाश्वमेध घाट यानी घाट का नाम है मेध घाट, वहां पर जब आता है, वो घाट बहुत ही पुराना घाट है, वहां पर जब आते हैं तो मनुष्य ही नहीं वहां के पत्थर, बंदर, यहां तक कि भिखारी भी उनका स्वरूप बदला होता है। बंदरों की आंखों में नमी होती है, यहाँ के पत्थर मुलायम लगने लगते हैं, मतलब घाट मौसम की वजह से यहाँ के घाट के पत्थर भी क्या मुलायम लगने लगते हैं। और यहाँ के जो भिखारी होते हैं इनके कटोरों में जो खालीपन होता है वो भी धीरे धीरे भरने लगता है। आगे देखते हैं इनका भावार्थ। इन पद्यांश की में आकांक्षा पूर्ण होने का भाव है, मतलब जब मौसम बदला है तो इन सभी की आकांक्षाएं पूरी होंगी, ये जिस भाव को बताया गया। कवि कह रहे हैं जिसको प्राप्ति की इच्छा है वह उत्सुकता से लेने की प्रतीक्षा करने लगता है, जो प्रदाता है वो प्रदान करने लगता है। इस परिवेश में व्यक्ति जब प्रसिद्ध दशाश्वमेध घाट पर जाता है तब उसे अनुभव होता है कि सिर्फ मनुष्य ही नहीं वरन पशु व निर्जीव पत्थर भी परिवर्तन की अनुभूति कर रहे हैं, मतलब अब परिवर्तन हो रहा है। सीढ़ियों में बैठे बंदरों की आंखों में नमी है और खाली पात्र लिए भिक्षुओं के चेहरे में चमक है और अब वह आशान्वित हैं, मतलब उनकी आंखों में चमक है और आशा है कि लोग अब आएंगे और उनके कटोरों का खालीपन भर जाएगा। आगे की पंक्तियां, तुमने कभी देखा है खाली कटोरों में वसंत का उतरना? यह शहर इसी तरह खुलता है, इसी तरह भरता है और खाली होता है यह शहर इसी तरह रोज रोज एक अनंत शव। ले जाते हैं कंधे अंधेरी गली से चमकती हुई गंगा की तरफ। तो यहां पर उन्होंने बताया क्या तुमने कभी देखा है खाली कटोरों में वसंत का उतरना, यानी भिखारी के लिए वसंत का आगमन तभी है जब उसके कटोरों में उसको भिक्षा मिलेगी, खाने के लिए मिलेगा, तभी उसके लिए अच्छा दिन है। जब उसे मिले तब उसके लिए बसंत है।
तो इसी तरह यानी कि भरे हुए कटोरों यानी आशा के साथ इस शहर का जीवन खुलता है, अर्थात शुरू होता है, दिन शुरू होता है और खाली होता है यह शहर इस तरह रोज रोज एक अनंत शव पे। और एक घाट है जहां पर शव भी जलाए जाते हैं। तो जिस तरीके से आशा यानी कि जो भिखारी हैं उनके कटोरे भर रहे हैं, आशाओं के साथ इस शहर का दिन शुरू हुआ और जो रोज रोज या जो शव आते हैं घाट पर जलते हैं, उसी तरह इस घाट, इस शहर का शाम ढलती है। ले जाते हैं कंधे अंधेरी गली से चमकती हुई, और अंधेरे कंधों से वो शव आते हैं कहीं ना किसी गली से, भाई घाट है गलियां तो होंगी ना, तो गली किसी अंधेरी गली से वो शव चले आते हैं रोज गंगा की तरफ जलने के लिए, गंगा में प्रवाहित करने, यहाँ पर जलने के लिए। तो अब इसकी व्याख्या क्या है? इस पंक्ति में कवि अभिव्यक्त कर रहे हैं कि भिखारियों के पात्र में धन इत्यादि भरना उनके लिए वसंत के समान ही है। भिक्षुओं का जीवन निर्वाह इन्हीं कटोरों की रिक्तता और भरे होने पर निर्भर करता है। कवि कह रहे हैं Banaras का जीवन चक्र भी कुछ इसी से है, जो कि इच्छाओं की पूर्ति होने के साथ शुरू होता है और शाम तक जलते समय शवों के समान खाली हो जाता है। अर्थात जीवन का प्रारंभ और अंत Banaras के घाटों पर स्पष्ट दिखाई देता है। जहां भिखारियों के कटोरों में दक्षिणा पड़ती है तो वो खुशी से जीवन का आरंभ दिखाई पड़ता है, तो दूसरी तरफ शवों का जलना ये बताता है कि ये जीवन का अंत है। तो शुरुआत और अंत दोनों ही हम Banaras के घाटों पर देख सकते हैं। आगे की पंक्तियां हैं, इस शहर में धूल धीरे धीरे उड़ती है, धीरे धीरे चलते हैं लोग, धीरे धीरे बजते हैं घंटे, शाम धीरे धीरे होती है। यह धीरे धीरे होना धीरे धीरे होने का सामूहिक लय है। दृढ़ता से बांधे है समूचे शहर को, इस तरह की कुछ भी गिरता नहीं है कि हिलता नहीं है कुछ भी। तो यहां पर क्या बताया कवि ने कि यहां पर प्रतिस्पर्धा नहीं है, आपाधापी नहीं है, आधुनिक जीवन का जो है धक्का मुक्की नहीं है। यहाँ पर जो कुछ भी घटता है बहुत धीरे धीरे अपनी लय में होता है। जैसे क्या है, इस शहर में धूल भी धीरे धीरे उठती है, अर्थात यहाँ पर शहर दिन का शुरुआत धीरे धीरे होता है, अर्थात धूल भी इतनी, भाई लोग चलेंगे होगा तो धूल उड़ेगी इतनी, तो यहाँ पर सभी धीरे धीरे चलते हैं, इसलिए यहाँ पर धूल नहीं, अर्थात लोग यहाँ पर बहुत जल्दी में नहीं रहते। धीरे धीरे यहाँ पर मंदिरों और घाटों पर भी घंटे बहुत ही मध्यम ध्वनि में बजते हैं और शाम भी यहाँ बहुत धीरे धीरे घटती है। मतलब किसी भी चीज की यहाँ जल्दबाजी इस शहर में नहीं दिखाई देती है। यह धीरे धीरे होना धीरे धीरे होने की सामूहिक लय है। तो यहाँ जो कुछ भी धीरे धीरे हो रहा है ये किसी एक की मर्जी से नहीं, सभी का सामूहिक रूप से यहाँ पर धीरे धीरे घटित हो रहा है, सभी की मर्जी से वो धीरे धीरे घटित हो रहा है। दृढ़ता से बांधे है समूचे शहर को, इस तरह की कुछ भी गिरता नहीं है कि हिलता नहीं है कुछ भी।
और ये धीरे धीरे घटित होना ही क्या है, ये पूरे शरीर को आपस में बांधे हुए कि यहाँ पर किसी भी चीज का पतन इतनी आसानी से नहीं होता, कोई भी चीज बहुत जल्दी समाप्त नहीं होती, नहीं घटती। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हर एक चीज में कोई भी जल्दबाजी नहीं है। कि जो चीज जहां थी वहीं पर रखी है, कि गंगा वही है कि वहीं पर बंधी है नाव की वहीं पर रखी तुलसीदास की खड़ाऊं सैकड़ों बरस से। तो कह रहे हैं यहाँ पर सब कुछ धीरे धीरे घटता है और सैकड़ों सालों से हर एक चीज अपनी जगह पर निश्चित है। कोई भी चीज जहां है वहीं पर है, उसका स्वरूप कभी नहीं बदला। कि गंगा नदी जहां से बहती थी वहीं पे आज भी बह रही है और नाव जहां पर बंधती थी वहीं पर आज भी बंध रही है और तुलसीदास की खड़ाऊ जहां पहले थी वहां आज भी लोग रखे हुए लोगों को आशीर्वाद दे रही है और भक्ति का स्वरूप प्रदान कर रही है। तो देखते हैं इसका भावार्थ। कवि इस काव्यांश में Banaras के जीवन की स्थिरता और मंद गति की निरूपित कर रहे हैं। कवि कह रहे हैं कि Banaras की प्रकृति धीमे गति से जीवन सुकून से समृद्ध है। यहाँ मनुष्य ही नहीं बल्कि पर्यावरण व कण कण धीमी गति से बढ़ता है। यानी जो कुछ भी यहाँ मनुष्य ही नहीं प्रकृति भी बहुत धीमे धीमे हर कार्य को संपन्न करती है। यहाँ धूल धीरे धीरे उड़ती है, लोग भी बेतहाशा दौड़ या गला काट प्रतिस्पर्धा में भागीदार नहीं है, उन्हें कोई जल्दी नहीं है, वह धीरे धीरे चलते हैं। मंदिर के घाटों की, मंदिरों के घंटों में, घाटों में जो घंटे बजते हैं वो सभी धीमे धीमे बजते हैं, मधुर हैं। शाम भी मध्यम गति से होती है और सभी सुकून से भरे हुए हैं। कवि कहते हैं कि यह धीमापन इस शहर की प्रवृत्ति तथा खूबसूरती है। यह धीमापन Banaras को स्थिर किए हुए है और एक सूत्र में बांधे है, मतलब सभी स्थिरता बनी हुई है, इनका आज आधुनिकीकरण नहीं हुआ है। जो पौराणिक चीजें हैं वो अपनी जगह स्थिरता में आज भी बनी हुई हैं। इस शहर में कुछ गिरता नहीं, अर्थात यहाँ पतन नहीं होता, परिवर्तन नहीं है, हर वस्तु विचार अपने मूल पर सुरक्षित है। परिवर्तन ही, जो चीजें जहां सैकड़ों सालों से हैं वहीं पे, अर्थात जो है गंगा वही है, नाव वही है, तुलसीदास जी की खड़ाऊ भी एक ही स्थान से लोगों को भक्ति की प्रेरणा दे रही है। तो जो चीजें हमेशा से, मतलब यहाँ पर कोई आपाधापी, कोई जल्दी नहीं, शहर की मध्यम गति, प्रकृति की मध्यम गति, इस जो है पंक्तियों में इन्होंने हमें बताई है। आगे की पंक्तियां देखते हैं। कभी सही सांझ बिना किसी सूचना के घुस जाओ इस शहर में, कभी आरती के आलोक में इसे अचानक देखो। अद्भुत है इसकी बनावट, ये आधा जल में है, आधा मंत्र में है, आधा फूल में है, आधा शव में है, आधा नींद में।
तो कहते हैं कभी इस शहर में सा, साँझ के समय घुसो, अचानक घुसो, तुम प्लान नहीं, कभी अचानक घुसो तो भी तुम यहाँ कोई परिवर्तन नहीं देखोगे। ये शहर अपनी गति से चलता है, मतलब यहाँ की आरती का जो ध्वनि है, जो प्रकाश है, ये अपनी, मतलब अचानक भी तुम यहाँ आओगे तो तुम इस शहर की वो ही गति, वही आलोक, वही मध्यम चीजें पाओगे। अचानक देखो इसकी बनावट में कुछ भी अंतर नहीं है। ये आधा जल में है, अर्थात ये आधा गंगा नदी के प्रभाव में है, गंगा नदी की भक्ति में है। आधा मंत्रों में है, अर्थात ये आधा मंत्रों में डूबा हुआ है। ये आधा फूल में है, अर्थात जैसे फूल की खुशबू होती है, कोमलता है, आधी कोमलता को बनाए हुए है, उसी तरह आधा शव में है। जो यहाँ के जलते हुए शव हैं, आधा उन जलते हुए शवों में हम देखते हैं इस banaras को। आधा नींद में, अर्थात ये आधा सोया हुआ है। आधा शंख में है, अर्थात आधा शंख की आवाज से जागृत है। अगर ध्यान से देखो तो ये आधा है और आधा नहीं भी, अर्थात ये संस्कृति का आप मिला-जुला रूप देखोगे। आप इसको आधा हर जगह पाओगे, लेकिन तब भी ये आधा नहीं, पूर्ण है। आप आधा नदी में देखोगे, आधा शव में देखोगे, लेकिन तब भी ये banaras अपनी संस्कृति में संपूर्ण है। अब भावार्थ देखते हैं। कवि कहता है इस अंश में banaras के दार्शनिक पक्ष को उजागर करता है, यानी कि यहां पर आप क्या-क्या चीजें देखेंगे। केदारनाथ जी कह रहे हैं कि ढलती शाम के समय आरती की रोशनी में वाराणसी की बनावट अलौकिक प्रतीत होती है। यह शहर आधा जल में अर्थात गंगा की संस्कृति से ओतप्रोत है, आधा मंत्र में यानी भक्ति में डूबा हुआ है, आधा शंख में यादी यानी कि वेद मंत्रों में डूबा है, शिक्षा में रचा बसा है, और आधा शव में अंतिम सत्य के दर्शन कराता है, यानी कि शव जब जलते हैं तो हमें सत्य, हमारे जीवन के सत्य को परिलक्षित करता है। तथा फूल सिंगार को आधा को व आधा नींद में डूबा banaras की बेफिक्री को दर्शाता है। मतलब ये बेफिक्र शहर है, किसी चीज की चिंता नहीं इसको। वास्तव में banaras के गूढ़ दर्शन किए जाएं तो वह आधा है और आधा नहीं। banaras सतत पूर्णता की ओर अग्रसर है और पूर्ण नहीं भी, मतलब वो अभी पूर्णता की तरफ बढ़ रहा है और पूर्ण नहीं है। यानी कि इसमें आप जाएंगे जब इस शहर में तो आप हर एक चीज में पाएंगे कि कहीं एक तरफ वो संस्कृति में डूबा है तो दूसरी तरफ अंतिम संस्कार आपको बताता है कि ये जीवन का सत्य है। एक तरफ फूलों से सजा घाट है तो दूसरी तरफ आधा मंत्रोच्चारण में डूबा शहर है। तो मतलब आप हर जगह उसको बटा बटा सा देखेंगे, पाएंगे कि ये आधा है लेकिन ये अपनी जगह हर जगह ये पूर्ण है।
जो है वह खड़ा है बिना किसी स्तंभ के, जो नहीं है उसे थामे है। राख और रोशनी के ऊंचे स्तंभ, आग के स्तंभ और पानी के स्तंभ, धुएं के, खुशबू के, आदमी के उठे हुए हाथों के स्तंभ। तो यहां पर इन शहरों को किन किन खंभों ने, स्तंभ मतलब किन किन खंभों ने इस शहर को थाम रखा है। क्या दिया है? जो है यहाँ पे इस शहर में जो कुछ भी है वो सब कुछ खड़ा हुआ है, सब कुछ है बिना किसी खंभों के। मतलब वास्तविक रूप में कोई खंभे नहीं है, लेकिन अदृश्य रूप में जिन्हें इस शहर ने थाम रखा है, जिसको इस शहर ने अदृश्य रूप में जिन खंभों ने इसको थाम रखा है, वो अदृश्य खंभे खंभे क्या हैं? क्या हैं? वो है राख और रोशनी के ऊंचे स्तंभ। यानी कि इस banaras की जो उज्ज्वलता है, दार्शनिकता है, उसने इस शहर को थामा है। शव से उठते हुए धुएं उनके राख को इस शहर ने थामा है, आग ने थामा है। अर्थात जो आग उस चिता में जल रही है उसने इस banaras को थाम के रखा है। और पानी ने अर्थात गंगा के जल ने इस शहर की संस्कृति को थाम के रखा है। धुएं ने यानी कि शव से उठते धुएं ने इस जो है शहर को थामा है, खुशबू ने थामा है, चारों तरफ फैले इस शहर की खुशबू ने इसको थामा है, आदमी के उठे हुए हाथों ने इसे, banaras में रहने वाले लोगों की संस्कृति सभ्यता के हाथों ने इस शहर को थाम के, मतलब इस शहर का अस्तित्व किनकी वजह से बना है, ये सारी चीजें हमें इस पाठ में, इस अंश में बताई जा रही हैं। किसी अलक्षित सूर्य को दे, देता हुआ अर्ध शताब्दियों से इसी तरह गंगा के जल में अपनी एक टांग पे खड़ा ये शहर अपनी दूसरी टांग से बिल्कुल बेखबर है। तो अब ये अंतिम पंक्ति में क्या बता रहे हैं, जैसे एक साधु जब साधना करता है तो एक टांग पे खड़ा होता है, उसको ये एहसास ही नहीं रहता कि उसके पास दूसरी टांग भी है। तो उसी तरीके से ये शहर क्या है, ये जैसे कि एक सूर्य होता है उसको अर्ध दे रहा है एक टांग पे खड़े होकर एक सन्यासी, उसी तरीके से ये ये जो घाट है, ये जो शहर है, ये अपनी एक टांग पे खड़ा होकर सब कुछ देख रहा है, सब कुछ समझ रहा है, सबको अपना रहा है, और उसकी दूसरी टांग कहाँ है वो उससे बेखबर है। अर्थात वो अपनी दूसरी टांग को यानी और चीजों को, आधुनिकता को ढूंढने की कोशिश कर रहा है, कहाँ है मगर उसको पता नहीं कहाँ पर है।
तो यहाँ पर ये अंतिम पंक्ति खत्म हुई। अब इसके भावार्थ को देखते हैं। इस काव्यांश में कवि banaras की आत्मनिर्भरता, आत्मनिर्भरता, दृढ़ता व सहयोगी भावना को प्रदर्शित कर रहा है। केदारनाथ जी का मानना है कि banaras में जो लोग हैं वे स्वयं के बल पर खड़े हैं, आत्मसम्मान के साथ खड़े हैं। कवि मृत व्यक्तियों को इंगित करता हुआ कह रहा है जो आज नहीं है उनको भी प्रकृति राख, प्रकाश, धुएं, सुगंध व हाथों के से सहारा दिए हुए हैं। यानी कि यहाँ पर सभी ने, इस शहर ने एक दूसरे को, शहर बनता कहाँ है, लोगों से बनता है ना, तो यहाँ पर सभी ने एक दूसरे को थाम के रखा है। कवि कह रहे हैं युगों युगों से banaras गंगा पर एक टांग पर खड़े साधु के समान साधना रत तथा बिना किसी लक्षित सूर्य की आराधना करते हुए जल अर्पित कर रहा है। यानी कि लक्षित है, हमने किसी सूर्य एक उसको प्रताप को एक लक्षित सूर्य मान लिया है और उसी को हम अर्घ चढ़ा रहे हैं। मतलब लक्षण हम बोलते हैं ना, किसी को सिंबल मान लिया है, वो सिंबल मान के हमने सूर्य को एक सिंबल माना है और उसको अर्घ चढ़ाया जा रहा है। जिसका दूसरा पहर कहाँ है उसे स्वयं नहीं पड़ता, अर्थात भौतिक चिंताओं से दूर सिर्फ प्रकाश की कामना में लीन है banaras. मतलब उसे भविष्य की चिंता नहीं है, वो आज में जी रहा है और बेफिक्र ये banaras जी रहा है। यहाँ पे किसी एक व्यक्ति की बात नहीं, एक शहर की बात हो रही है। तो ये पूरा शहर क्या है, चिंता रहित है। तो इस तरीके से ये जो पहली हमारी एक कविता थी banaras, यहाँ पर खत्म होती है। अब हमारी दूसरी कविता जो है इसी पार्ट में वो है Disha. हम उसको देखते हैं क्या बोला है केदारनाथ सिंह जी ने इसमें। हिमालय किधर है, मैंने उस बच्चे से पूछा जो स्कूल के बाहर पतंग उड़ा रहा था। उधर उधर उसने कहा जिधर उसकी पतंग भागी जा रही थी। मैं स्वीकार करूं मैंने पहली बार जाना हिमालय किधर है। तो ये जो कविता हमारे सामने केदारनाथ जी ने रखी है, इस कविता के माध्यम से जो बच्चे का मन होता है वो अपने अपने खिलौने के आसपास भागता है। तो यहाँ बच्चे के लिए खिलौना था पतंग। तो एक बच्चे यहाँ पर क्या दिया, एक बार जो है केदारनाथ जी देखते हैं कि स्कूल के पास बाहर कुछ बच्चे पतंग उड़ा रहे हैं। तो उन बच्चों से उन्होंने सीधा सा एक प्रश्न पूछ लिया कि हिमालय किधर है। अब जब ये प्रश्न पूछा उन्होंने तो वो जानते थे कि हिमालय कहाँ है, कि मतलब उत्तर दिशा में है। तो उन बच्चों को शायद इस चीज का ज्ञान नहीं था, उनका ध्यान कहाँ था, पतंग पे था। उसने कहा उधर उधर जितनी जिधर उनकी पतंग भागी जा रही, तो उन्होंने बोला वो उधर है जहां मेरी पतंग उड़ रही है, उसी दिशा में हिमालय है। अर्थात उनके लिए उनका पूरा संसार उस समय सिर्फ वो पतंग थी। जिधर उनसे अब प्रश्न पूछा गया उनके ध्यान पतंग में था, तो उन्होंने सीधे बताया कि भाई जिधर हमारी पतंग है उधर हिमालय है। मैं स्वीकार करूं मैं पहली बार जाना हिमालय किधर है। अर्थात वो जानते थे, लेकिन तब भी उन्होंने आज पहली बार बच्चों के मन से जाना कि हिमालय किधर है।
मतलब उनको जानते हुए भी आज एक नया एहसास हुआ, उन्हें नई जानकारी प्राप्त हुई कि हिमालय किस दिशा में है। तो इसका भावार्थ है, प्रस्तुत काव्य पंक्तियां कवि केदारनाथ सिंह द्वारा रचित दिशा कविता से ली गई हैं। इस कविता में बाल मनोविज्ञान का संबंध स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। कवि स्कूल के बाहर पतंग उड़ा रहे बच्चों से हिमालय की दिशा पूछते हैं। बच्चे कवि को पतंग उड़ाते उड़ाते कहते हैं कि हिमालय की दिशा वही है जहां से उनकी पतंग गुजर कर जा रही है, यानी कि जहां पतंग जा रही है वही हिमालय है। बच्चों के जवाब सुनकर कवि ये स्वीकार करते हैं कि जीवन में पहली बार उन्हें पता चला कि हिमालय की दिशा वास्तव में किस ओर है। बच्चों से प्रश्न पूछने से पूर्व कवि को हिमालय की दिशा का पता था। कवि जानता था कि हिमालय उत्तर दिशा में स्थित है, परंतु बच्चों के जवाब ने कवि को गलत साबित कर दिया। बच्चों को केवल पतंग के चारों ओर दिख रही थी, इसलिए उन्होंने हिमालय की दिशा अपनी पतंग की उड़ने की दिशा में बताया। तो इस जो हमारे सामने ये था कि बच्चों की दुनिया उनकी क्या होती है, जो उनकी प्रिय चीज होती है उनके आसपास मंडराती है। तो कहाँ हिमालय, कहाँ हिंद महासागर, उन्हें कोई मतलब नहीं। उनसे अगर कोई प्रश्न पूछेंगे तो उनका ध्यान तो पतंग पे है, और पतंग ही आप कुछ पूछ लेंगे तो हाँ भाई जहां मेरी पतंग जा रही है वहीं सब कुछ। तो ये बात, तो नई जानकारी कवि को इन बच्चों के माध्यम से प्राप्त हुई। इस तरीके से इस पाठ की जो दोनों कविताएं थी हमने पढ़ी, उनके अर्थ को समझा, उनके भावार्थ को समझा। तो और आपको और भी किसी सब्जेक्ट में किसी चैप्टर को समझना है तो बिल्कुल चिंतित मत होइए, सिर्फ आपको करना है हमारी वेबसाइट पे जाना है। हमारी वेबसाइट है magnetsbrain.com। जब आप वहां पर जाएंगे तो आपको सारी क्लासेस मिलेंगी क्लास फर्स्ट टू ट्वेल्थ। तो आपको जिस भी क्लास में डाउट है आपको सिर्फ वहां पे क्लिक करना है। उस क्लास में क्लिक करते ही जितने भी सब्जेक्ट उस क्लास में पढ़ाए जा रहे हैं वो आपके सामने आ जाएंगे। आप उनको देखेंगे कि उनके अंदर जो भी आप पढ़ना चाहते हैं तो बस आपको वो क्लिक करना है जहां वॉच नाउ लिखा है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे उस चैप्टर, उस सब्जेक्ट में जितने भी आपको चैप्टर पढ़ाए गए हैं सभी सामने आएंगे। चैप्टर को क्लिक करेंगे, सारे टॉपिक्स आपके सामने आएंगे। तो बस टॉपिक को देखिए, उसको क्लिक करिए, वीडियो स्टार्ट होगा, वीडियो देखिए, अपने सभी डाउट्स को क्लियर करिए। लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.